जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ bpsc tre 3.0 exam के लिए जो आपका मार्च में एग्जाम होने वाला है उसके लिए मैं टेस्ट सीरीज लेकर आ गया हूँ। ये आपका टेस्ट सीरीज नंबर है आपका 9, ठीक है। तो चलिए इसको हम अच्छी तरह से देखते हैं। इसके पिछले जितने भी टेस्ट सीरीज हमने लगाया है, कराया है, उसको नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर अच्छी तरह से देखें। लैंग्वेज पेपर को भी मैंने हमने अपलोड कर दिया है, उसको भी आप अच्छी तरह से देखकर आप अपना लैंग्वेज पेपर भी 9 नंबर लाना है ना, क्वालिफिके-, अ, क्वालिफाई करना है 9 नंबर, तो वो भी आपके लिए मैंने अपलोड कर दिया है, उसको भी आज आप अच्छी तरह से देखेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको हम सॉल्व करके बताते हैं आपको, ठीक है। तो ये देखिए बोला गया है कि कॉस पैंतालीस बटे सेक तीस और कॉसेक तीस का मान इसमें रख करके या सरल करना है, कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए कैसे करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको हमने कैसे सॉल्व किया है, ये रहा सवाल। ये देखिए कॉस पैंतालीस का मतलब एक बटा रूट दो, सेक तीस का मान मतलब एक बटा रूट थ्री और कॉसेक तीस का मान मतलब दो होता है। अब इसको सॉल्व कर लेना है दोस्तों। कैसे सॉल्व करेंगे, तो नीचे आप इसका बटा एक लगा के ए, रूट थ्री और एक का एलसीएम लेंगे तो रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। और एक में दो से तो दो हो जाएगा, ये रूट थ्री में दो से करेंगे तो यहाँ पे दो रूट थ्री हो जाएगा। ऊपर वाले को ऐसे ही छोड़ देना है। आगे बढ़ेंगे तो इसको आप ऐसे ही उतार लेंगे और इसको जब लिखेंगे गुना, अ, भाग में है तो गुना में लिखेंगे तो उलट जाएगा, ये नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो इसको आप क्या करेंगे, ये ऊपर से ऊपर गुना हो गया, इतना हो गया, इसको इसमें गुना कर देना है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, हर का परिमेयकरण करना है। तो ये जो सवाल है, है ना, जितना दिया है उसी से गुना कराएंगे, केवल चिन्ह बदल करके नीचे ऊपर गुना कर देंगे। यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे हमने माइनस करके नीचे भी किया तो ऊपर भी कर दिया। आगे बढ़ाएंगे तो देखिए हमने इसको आप ऊपर वाला को ऐसा ही रहने दिया, ठीक है, गुना में सटा दिया और a plus b, a minus b, a square minus b square, तो इसका ए स्क्वायर हो गया और ये माइनस बी का स्क्वायर लगा दिया सूत्र के हिसाब से। तो यहाँ पे दो का स्क्वायर चार, चार गुना आठ हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार, चार छक चौबीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या किए हैं, देखिए इसमें से हम्म, तो उसके बाद हमने क्या किया है, कॉमन ले लिया है दोस्तों, कॉमन ले लिया है ऊपर से माइनस दो, ठीक है। तो यहाँ पे अठारह प्लस में आ जाएगा और ये छः माइनस में आ जाएगा और नीचे आपका घटेगा तो माइनस कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा माइनस। अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये काटेंगे तो आठ बार में कट जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कितना आ गया, रूट अठारह माइनस रूट छः बटा आठ। हम अठारह को तोड़ेंगे तो नौ दूना अठारह, तो नौ का तीन निकल जाएगा और दो बच जाएगा, यानी तीन रूट दो हो जाएगा और ये छः और बटा में आठ, यही इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो देख लीजिए इसका कौन सा उत्तर है, तो आपका इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है ना, यही इसका राइट आंसर है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं।
तो ये देखिए अगला सवाल, ये सवाल बोला गया है कि P और Q के एक परियोजना को क्रमशः पंद्रह दिनों में और दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन दो दिनों के बाद में Q को काम, Q ने क्या किया, काम को छोड़ना पड़ा और P ने अकेले से इस काम को पूरा किया और पूरा करने में कितना दिन लगा, कितना दिनों में समाप्त हुआ, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व किए हैं। तो देख लीजिए हमने क्या किया है, यहाँ पे P का कितना दिया था पंद्रह दिन और Q का दस दिन। तो हमने इसको पंद्रह और दस का एलसीएम लिया तो तीस हो गया। ये पंद्रह से तीस को काटेंगे तो कितना बार में, दो बार में, और तीस, तीस को दस से भाग देंगे तो तीन बार में। यानी इसकी हमें कैपेसिटी पता चल गया P और Q का तीन, दो और तीन। और बोला था कि दोनों एक साथ अगर काम करता है P और Q तो उसको कितना दिन लग रहा था, दो दिन लग रहा था। तो यहाँ पे दोनों का क्षमता कितना है, दो और तीन, जोड़ दीजिए पाँच, पाँच दूना दस हो जाएगा इसका P और Q एक साथ। अब हम क्या करेंगे, तो यहाँ टोटल वर्क हमें जो पता है उसमें से ये दस काम जो हो रहा है उसको घटा देंगे तो बच जाएगा कितना भाई, दस काम बच, तीस में से दस घटा तो बीस काम बच जाएगा। अब ये जो शेष काम था उसको P कर रहा है, तो P की क्षमता कितना था, दो था ना, तो दो से काट लीजिए तो कितना में दिन में हो जाएगा भाई, दस दिनों में हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए P की क्षमता कितना हम निकाले हैं भाई, दो से, तो वही शेष काम जो बचा हुआ है, है ना, उस शेष काम को P कर रहा था तो P दो से, दो से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, दस दिन, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देख लीजिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है ये रखा, ये देखिए अगला सवाल बोल रहा है कि नौ अंक वाली एक संख्या है, ये देखिए पूरा, जो बहत्तर से विभाज्य है, तो एक्स, थ्री एक्स और टू वाई का मान क्या होगा। तो चलिए इसको सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। ठीक है, तो ये देखिए संख्या जो था हमने लिख दिया है, ठीक है, और ये संख्या को बहत्तर से विभाज्य होने पर के लिए कितना, आठ और नौ से भी विभाज्य होना चाहिए, यानी आठ के पारा से भी कट जाएगा, नौ के पारा से भी कट जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या किया है, इसको हमने ये जो यहाँ पे लास्ट में जो इकाई अंक है ना, तीन गो अंक, तीन गो अंक को हम काट करके चेक करके देखते हैं, तीन गो लास्ट में तीन अंक कट जाता है तो आठ से वो कट जाता है, तो आठ से काट के देखते हैं क्या आ रहा है। तो देखिए इसको भाग लगा रहे हैं तो क्या हो रहा है, आठ, यहाँ पे भाग लगा रहे हैं तो आठ दो अस्सी, तो फिर कितना आ जाएगा सात वाई। ठीक है, आ, उसके बाद फिर नौ से करेंगे तो नौ अठे बहत्तर, तो यहाँ पे वाई के स्थान पे क्या दो रखेंगे तो हो जाएगा, यानी वाई का वैल्यू हमें दो पता चल गया, वाई का वैल्यू हमें दो पता चल गया। अब फिर नौ से काट के देखेंगे उसको, तो नौ से काटने के लिए क्या करेंगे हम कि यहाँ पे जो टोटल संख्या था उसमें y के मान दो भर देंगे और सब x को ऐसा ही छोड़ देंगे, जोड़ देंगे। ठीक है, तो देखिए वही हमने किया है, आठ नौ इस टोटल को हमने जोड़ दिया है। ठीक है, और ये नौ से काटना है तो नौ से भी कट सकता है, अठारह से भी, नौ के पारा से यानी कट जाएगा। ठीक है।
आगे बढ़ेंगे हम तो देखिए यहाँ पे एक्स और ये टोटल को जोड़ने पर अंक को हमारा चौवालीस आ रहा था और ये वाई ऐसे ही छोड़ दिए हैं और वाई का मान बाद में हमने क्या कर दिया, दो भर दिया, तो कितना आ गया भाई, छियालीस आ गया, ठीक है। और यहाँ पे हमने इसका क्या कर लिया, नौ अठारह सत्ताईस का एलसीएम चौवन आ गया, इसको हमने चौवन रख दिया। अब इसके बाद में ये छियालीस उधर जाके घट जाएगा तो आठ आ जाएगा एक्स का मान, तो एक्स का मान भी पता चल गया, वाई का भी मान पता चल गया। हमें इसका मान पूछा गया था तो थ्री एक्स के मान आठ भर दिए, वाई के मान दो भर दिए, आठ तिरी के चौबीस, दो दूना चार, यानी जोड़ जार के अट्ठाईस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया आपका अट्ठाईस। अगला सवाल है, ये देखिए बोल रहा है कि चीनी की कीमत 20 परसेंट की वृद्धि की गई, चीनी की खपत में कितने प्रतिशत कटौती की जानी चाहिए जिससे चीनी हुए चीनी पर हुए व्यय का कोई अतिरिक्त वृद्धि न हो, ये पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें हमें अभिष्ट वृद्धि जो पूछा गया है उसको हमने लिख दिया। 20 परसेंट की वृद्धि बोल रहा था तो 20 बटा सौ में 20 बढ़ा देंगे, ठीक है ना। कितना वृद्धि हो रहा था तो भाई कितना वृद्धि हो रहा था तो दस बीस का, ठीक है, और सौ में बीस बढ़ा देना है, ठीक है, और गुना सौ मार देना है। आंसर आपका वृद्धि इस इतना बढ़ाया जाए कि वृद्धि कोई वृद्धि न हो, ये फर्क ना पड़े, तो इसके लिए ये हमने ट्रिक यूज किया, ठीक है। एक्स बटा सौ प्लस एक्स गुने सौ, अब इस ट्रिक पर आराम से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। तो भाई कितना हो गया ऊपर, आ, इसको काटेंगे तो बीस छः एक सौ बीस, तो ऊपर सौ आ गया, नीचे छः काटेंगे तो भाई पचास बटा तीन, आगे बढ़ाएंगे तो कितना आएगा, पूर्णांक में तोड़ेंगे सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सीधा सीधा आंसर कौन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखिए, ये देखिए पैंतीस नंबर, ये देखिए बोल रहा है कि निम्नलिखित तालिका महाविद्यालय के विभिन्न संकायों में दाखिला हुए छात्रों की संख्या को दर्शाया गया है। ये देखिए विज्ञान में लड़की और लड़के का दिया है रेशियो, है ना, कितना अंक है ये। कला वाला में लड़की 28, लड़के 45, वाणिज्य में भी लड़की 42, लड़का 42, व्यवसायिक में भी 13 लड़की और लड़के 30, इस तरह से दिया गया है। इसमें पूछा गया है कि विज्ञान को छोड़कर अन्य संकायों में अध्ययन करने वाले छात्रों का प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। मतलब आपको ये विज्ञान को छोड़ करके सभी संकायों में आपका पूछा जा रहा है। तो सीधा सीधा इसके लिए आपको करना क्या है, ठीक है, विज्ञान वाले को ये दोनों को छोड़ देना है और इस सबको टोटल को जोड़ना है, ऊपर लिख देना है, और ये एक बार टोटल को जोड़ना है, नीचे लिख देना है और गुना सौ मार देना है, आ जाएगा आंसर परसेंट, ठीक है। तो देखिए
ये हमने वही काम किया है, ऊपर जोड़ दिया है विज्ञान वाले को छोड़कर और नीचे टोटल को जोड़ा है और गुना सौ कर दिया है, तो दो सौ ऊपर आया है, नीचे दो सौ पचास काटेंगे तो ऊपर चार नीचे पाँच, फिर पाँच से काटे तो इसको बीस बार में और ऊपर चार बचा है तो बीस चौके कितना हो जाएगा भाई, अस्सी हो जाएगा, तो अस्सी परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर ए दे रहा है ना अस्सी परसेंट, ये हो गया। अगला सवाल देखिए ये रहा। तो अगला सवाल बोला गया है आपसे कि यदि A cube plus B cube बराबर इतना है, ए प्लस बी का मान बारह है, ए ए प्लस बी का whole square minus three A B का मान क्या होगा। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो देख लीजिए हमने कैसे किया है। ए प्लस बी का, A cube plus B cube का मान दिया है, ए प्लस बी का मान दिया है, इसका मान पूछा गया है। तो हमने क्या किया है, इसका हम फार्मूला लिखे हैं, ठीक है। बाद में पहले हमें A plus A cube plus B cube का देखिए यहाँ पे ये सूत्र होता है, हमने लिख दिया। उसके बाद देखिए इसका वैल्यू हमें पता था 432, इसका भी वैल्यू पता था 12, इसका वैल्यू नहीं पता है छोड़ दीजिए, ठीक है। अब इसको बारह से इसको काटिएगा तब छत्तीस बार में कट गया, यानी सीधा सीधा आपका देख लीजिए इसका वैल्यू कितना आ गया भाई छत्तीस। अब हमें जो मान निकालना था उसको हम यहाँ पे रख देंगे, इसका हमें मान पूछा गया था, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जो चीज़ है ये ये किस चीज़ का फॉर्मूला है, तो ये यहाँ पे नहीं, यहाँ पे देख लीजिए हमें पूछा क्या गया था, देख लीजिए यहाँ पे ये देखिए इसका मान पूछा गया है और ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको तोड़ के तब इसको हम लिख दिए हैं। देखिए वही किया हूँ, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ दिया तो ये हो गया, ये पहले से था। अब ये A A square plus B square और इसमें से ये दोनों प्लस माइनस घट के कितना आ गया, माइनस ए बी आ गया, और इसका वैल्यू हमें पता चल गया है छत्तीस, तो इसका मान कितना आ गया भाई छत्तीस आंसर हो गया। तो इसका आंसर आपका छत्तीस हो गया। अगला सवाल देखिए, ये देखिए इसमें यह बोला गया है कि यदि किसी समबहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण अंतःकोण कितना है भाई 135 है, तो बहुभुज के विकर्णों की संख्या बताइए। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम, तो देखिए यहाँ पे आंतरिक कोण हमें दिया था कितना भाई बहुभुज के 135। अब ये बाह्य कोण निकालना है तो 180 में से ये आंतरिक घट जाएगा तो 45 आ गया। अब हमें देखिए यहाँ पे ये बोला गया था बहुभुज में भुजाओं की संख्या निकालना हो तो क्या हो जाएगा आपका 360 बटे में बाह्य कोण कितना पैंतीस पैंतालीस आया था, काटेंगे तो 8 आ गया था इसका आंसर, ठीक है। तो अब विकर्णों की संख्या पूछा गया है, यहाँ से तो भुजाओं की संख्या निकाले, विकर्णों की संख्या निकालने का ये फॉर्मूला होता है n into n minus one बटा टू माइनस एन। अब हमें एन का मान हमें पता है आठ, ठीक है, भर देंगे यहाँ पे आठ और इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो आठ यहाँ पे घट के सात आएगा, इसको दो को काट, इसको काट देंगे तो चार बार में कट जाएगा, तो चार और यहाँ पे सात और यहाँ पे आठ, आठ सत्ते छप्पन, नहीं चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में से आठ को घट गया तो बीस आ गया आंसर, ठीक है। तो इसका सीधा सीधा आंसर हो गया आपका बीस, ठीक है। अगला सवाल, अब यहाँ से अब जी के जी एस स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो चलिए अब हम जी के जी एस का सवाल करेंगे हम लोग। तो यहाँ पे सवाल है कि बिहार में सर्वाधिक चाय का उत्पादन किस जिले में होता है? तो चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा दोस्तों देखा जाए तो सर्वाधिक आपका किशनगंज में होता है, ठीक है। किशनगंज कहाँ दिया है? Option number C. अगला सवाल देखते हैं, अड़तीस हो गया, आप देखते हैं उनचालीस नंबर।
ये देखिए, बोला गया है कि किस शासक ने अपने सिक्कों पर बुद्ध को अंकित किया था, मतलब भगवान बुद्ध का उस पर चित्र बनाया था अपना सिक्का पर, कौन सा शासक था? तो वो शासक जो था आपका कनिष्क के शासक थे, कनिष्क। ये ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। अगला सवाल है, बौद्ध धर्म किसके समय में आपका महायान एवं हीनयान नामक दो शाखाओं में विभाजित हो गया था? तो इसका आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कनिष्क के समय में। अगला सवाल है कि बिहार की कौन सी नदी कैमूर के पठार को छोटा नागपुर के पठार से अलग करती है? तो इसका आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सोन नदी। अगला सवाल है कि बारहवा बारहवा विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 का आयोजित कहाँ आयोजित हुआ, कहाँ पे हुआ भाई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, फिजी में हुआ था। अगला सवाल है कि सितंबर 2023 में किस भारतीय वैज्ञानिक को क्षेत्रीय अनुसंधान और अनुप्रयोग के लिए नॉर्मन ई बोरलॉग पुस्तक पुरस्कार भले पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो इसका आंसर हो गया option number A, doctor Swati Nayak को। अगला सवाल है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ हुआ था? ठीक है, तो इसका आंसर होगा आपका उत्तर प्रदेश में हुआ है, जहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? आदित्यनाथ योगी, बुलडोजर बाबा है ना, कहा जाता है। अल्फा बीटा गामा, ठीक है, किरणों की वेगों को सही क्रम क्या है? ये सही क्रम आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये है, अल्फा का अल्फा से बड़ा बीटा का, बीटा से बड़ा गामा का होता है वेग, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता है? तो किस पर निर्भर नहीं करता है? तो वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस अम्ल के एकत्रित होने से मांसपेशियों में थकान होती है? तो भाई किसका? तो आंसर हो जाएगा लैक्टिक अम्ल। अगला सवाल है कि मेंडल ने मटर पर किए गए अपने प्रयोगों के लिए निम्न में से कौन से लक्षण का चयन नहीं किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा फूल की स्थिति को। अब देखिए अगला सवाल, ये देखिए कह रहा है कि डॉट एक उपकरण है जिसके द्वारा एक ही वस्तु की दो अलग-अलग तस्वीरों को एक साथ देखा जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका स्टीरी स्टीरियोस्कोप, स्टीरियोस्कोप को कहा गया है। अगला सवाल है, ये देखिए, तो अगला सवाल है न्यूमेरिकल टाइप पर दे दिया है, बोल रहा है कि इसमें आपका वेग समय ग्राफ में त्वरण मंदन ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको आप कैसे बनाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे त्वरण का मंदक निकालना है, है कि नहीं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, पंद्रह मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर और दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो नब्बे दिया है और नब्बे में इसमें टाइम से भाग दीजिएगा तो पंद्रह छक्का नब्बे, ये आपका निकल जाएगा इसका त्वरण, ठीक है। अब उसके बाद में मंदन निकालना है तो क्या करना है, इस नब्बे में आपको इस लास्ट वाला में से ये पहला वाला घटा करके, है ना, अंतिम जो टाइम है कितना पंद्रह और इसमें से शुरू में छः घटेगा तो कितना आएगा भाई, तो घटेगा तो नौ आएगा और नौ में दस, नब्बे से भाग, नब्बे में भाग देंगे नौ से तो दस आ जाएगा। ये रहा आपका आंसर, ठीक है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत प्रवाह के तापन प्रभाव पर आधारित नहीं है? तो इसका आंसर होगा आपका माइक्रोवेव। अगला क्वेश्चन है, बंदी जीवन किसकी कृति है? तो भाई किसकी कृति है? तो ऑप्शन नंबर ए सचिन सचिंद्र नाथ सान्याल। अगला है कि झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो झंडा समिति के अध्यक्ष आपका जेबी कृपलानी थे। अगला है great barrier great barrier reef कहाँ है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों सी, प्रशांत महासागर। अगला सवाल है कि उड़ीसा राज्य बिहार से कब पृथक और नया प्रांत बनाया गया था? तो उड़ीसा जो था दोस्तों आपका 1936 में बिहार से अलग हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल है, धौलावीरा नामक हड़प्पा सभ्यता नगर कहाँ स्थित है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, कच्छ में, ठीक है। अगला सवाल है कि जनगण मन कब और कहाँ सर्वप्रथम गाया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें देखिए जनगण मन जो था आपका कलकत्ता में, कलकत्ता का जो अधिवेशन हुआ था ना, उसी में गया गया था 1911 ईस्वी में, ठीक है। तो इसमें 1911 कलकत्ता नहीं दिया है, यहाँ दिल्ली दे दिया है, गलत दिया है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, संतावन के बाद अंठावन नंबर देखिए, तो अंठावन नंबर क्वेश्चन क्या बोला है दोस्तों, बोला है ना कि संघ के कार्यकारिणी का संवैधानिक प्रमुख क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति है। निम्नलिखित में से किस पद का प्रयोग एक साथ करते हुए एक जाति के कुछ व्यष्टियों के लिए होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जीवमंडल। अगला सवाल है कि कौन से प्रसिद्ध भारतीय नेता सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं? तो इसका आंसर होगा option number A, Khan Abdul Ghaffar Khan.
अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल को किन परिस्थितियों में त्याग पत्र देना पड़ता है? तो इसका आंसर होगा बहुमत खोने पर। अगला सवाल है कि 1918 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अनुसुईया के बेन साराभाई, अनुसुईया बेन साराभाई। अगला सवाल है, अगला सवाल है कि सितंबर सितंबर 1932 में महात्मा गांधी ने यरवदा जेल से, जेल में आमरण अनशन क्यों किया था? मतलब भूख हड़ताल क्यों किए थे? तो इसका आंसर होगा आपका रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक अवार्ड के विरुद्ध। ठीक है, अगला सवाल है, लौह और रक्त के नीति का किसने अपनाया था, किसने अवलंबन किया था? तो आपको पता होगा बलबन ने। ठीक है, अगला सवाल है कि किसने कहा था कि कोई भी राजनीति धर्म से रहित नहीं है? तो किसने कहा था? तो महात्मा गांधी ने कहा था। अगला सवाल है कि कुंवर सिंह ने अपने अंतिम समय में किस अंग्रेज कैप्टन के साथ युद्ध किया था? तो भाई किसके साथ युद्ध किया था? तो ली ग्रांट के साथ युद्ध किया था। कुमाऊं हिमालय किन नदियों के बीच स्थित है? तो कुमाऊं नदियों आपका सतलज एवं काली के बीच है। सड़सठ हो गया, अब देखते हैं अड़सठ नंबर। ये देखिए, जीवन के उत्पत्ति के बारे में ओरे ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, रासायनिक विकास से है। अगला सवाल है, डॉट विकासवादी संबंधों के प्रमाण प्रदान करता है, तो भाई कौन करता है? तो ऑप्शन नंबर ए, जीवाश्म करता है। अगला है कि पर्यावरण परिवर्तन के प्रति किसी जीव द्वारा किए जाने वाले रासायनिक समायोजन को डॉट कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो आपका पारिस्थितिक अनुकूलन कहा जाता है। तो दोस्तों हमने इसमें टोटल कंप्लीट किया, नाइन सेट कंप्लीट हुआ। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा आप जाके कमेंट्स में कमेंट करें, ठीक है।